हाय गुड इवनिंग फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में पढ़ ही लिया कि ये वीडियो होने वाली है electoral bonds के ऊपर। वैसा, वैसे ये मेरा व्यक्तिगत मानना है कि भारत में जितने लोगों के पास भी स्मार्टफोन है, सभी के पास थोड़ा बहुत एक एलिमेंट्री आइडिया तो होगा ही कि आखिर में ये स्कीम क्या था और क्यों Supreme Courtofindia ने इसको स्क्रैप कर दिया, यानी कि इसको ख़त्म कर दिया। आज हम इस वीडियो में इसके बारे में भी जानेंगे, लेकिन दो थीम के ऊपर हम और डिस्कशन करने वाले हैं। उसके पहले कि मैं कुछ बता दूं कि जब मैं पहले इतिहास पढ़ता था तो मुझे बहुत गुस्सा आता था। गुस्सा आता था ब्रिटिशर्स के ऊपर, गुस्सा आता था मुगल्स के ऊपर, गुस्सा आता था उन सब आक्रमणकारियों के ऊपर जो भारत आए और यहाँ के मंदिर को तोड़ दिए, यहाँ का जो नेचुरल इकोसिस्टम था उसको तबाह बर्बाद कर दिए, हमारा जो लिटरेचर था उसको तबाह बर्बाद कर दिए, हमारा जो यूनिवर्सिटीज़ था उसमें आग लगा दिए। ये तो खैर रही बात पुरानी बात, इतिहास की बात, जहाँ ना कि हम इतिहास में जाके जो मिस्टेक्स हम लोगों ने किया उसको हम करेक्ट कर सकते हैं। लेकिन कुछ रियलिटी आज भी एग्जिस्ट करता है जो पहले एग्जिस्ट करता था। वो रियलिटी ये है कि आज भी सोसाइटी बहुत हाईली फ्रेगमेंटेड है, हाईली डिवाइडेड है। इलेक्शन के आसपास कुछ लोग आते हैं, हमारे आसपास वो घूमते हैं, फिर वो याद दिलाते हैं कि आप किस जाति के हो, फिर वो याद दिलाते हैं कि आप किस धर्म के हो, फिर हमें याद पड़ता है कि हाँ हमारा नाम तो ये है और हम इस जाति और इस धर्म के हैं। फिर हमें ले जाया जाता है 500 साल पहले, 600 साल पहले, 300 साल पहले, और बताया जाता है कि हमारे साथ कितना अत्याचार हुआ, और हमें लगता है कि हाँ हमारे साथ तो बहुत अत्याचार हुआ, ये नहीं होना चाहिए था पास्ट। लेकिन प्रेजेंट में क्या हो रहा है? प्रेजेंट के बारे में हम बात नहीं कर रहे, पास्ट के बारे में हम बार-बार बात कर रहे हैं, जिसको कि हम कंट्रोल भी नहीं कर सकते हैं। 26 या 27 मार्च के आसपास इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने एक रिपोर्ट पब्लिश किया, जहां पे वो ये बताते हैं कि भारत में 83% जो, अ, यूथ हैं वो अनएम्प्लॉयड हैं, बेरोजगार हैं। अब कुछ लोग डिफेंस में ये कह सकते हैं क्योंकि बहुत सारे लोग पढ़ना शुरू किए तो इसीलिए जो अनएम्प्लॉयमेंट का रेट रहने वाला है वो हर वक्त हाई ही रहने वाला है। बात बहुत हद तक ये सही भी है। कोई भी देश में किसी भी सरकार के पास इतना क्षमता नहीं है कि वो हर किसी को रोजगार बांटे। लेकिन ये भी एक रियलिटी है कि पूरे भारत में सेंट्रल, अ, एम्प्लॉयमेंट और जो स्टेट के जो एम्प्लॉयमेंट यानी कि जो सरकारी नौकरी होते हैं, इसको मिला के 1 करोड़ से भी अधिक पोस्ट है जो खाली है। नए, अ, नौकरी या, अ, नए वैकेंसीज की मैं बातें नहीं कर रहा हूँ, जो ऑलरेडी पोस्ट एग्जिस्ट करते हैं उसके बारे में बातें कर रहा हूँ। एंड I am sure जितने भी लोग फॉर्म्स वगैरह भरते हैं उसमें मैं भी हूँ, उन सभी को ये सब डेटा पता है। आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, आपके स्टेट में कौन सा ऐसा एग्ज़ाम था जो पिछले बार सक्सेसफुली हो गया जहाँ पे पेपर लीक नहीं हुआ? पिछले बार आपको कब ये मालूम पड़ा कि जो पॉलिटिशियंस है वो ये चाहते हैं कि चुनाव को एक महीना देर किया जाए? कोविड के टाइम में भी चुनाव हुआ था, कोविड के टाइम जब हमें कोविड के बारे में ढंग से कुछ मालूम भी नहीं था, तब भी चुनाव हुए थे।
दूसरा मैं बताना चाहता हूं आप लोगों को, दूसरा थीम है इस वीडियो का, 2023 में ऑक्सफेम ने एक रिपोर्ट पब्लिश किया था। इस रिपोर्ट में क्या कहा गया था, तो इस रिपोर्ट का जो टाइटल था वो था सर्वाइवल ऑफ द रिचेस्ट। कहने का मतलब है कि सभी पॉलिटिशियंस, चाहे वो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के हो, वो यही बताते हैं कि भारत के जो आम जनता यानी कि जो मिडिल क्लास और उनसे जो लोअर मिडिल क्लास लोग हैं, ये पॉलिटिशियंस उनके सेवा के लिए है। लेकिन अगर आप 2023 का ऑक्सफेम का रिपोर्ट अगर आप पढ़ेंगे, और मैं चाहूँगा कि आप इस रिपोर्ट को खुद से भी जाके पढ़ें, इस रिपोर्ट में साफ-साफ बताया गया है कि भारत का 60%, 60% जो वेल्थ है वो भारत में सिर्फ 5% लोगों के पास में है, और बॉटम के जो 50% है, यानी कि जिस कैटेगरी में आप और हम बिलोंग करते हैं, जो कि एक असल भारत है, जो एक मजदूर क्लास है, जो हर रोज़ ऑफिस जाता है, अपने दफ्तर जाता है, उस 50% के पास देश का सिर्फ 3% पैसे हैं। तो ये अपने आप में बताता है कि किस तरीके से अनइक्वालिटी बढ़ा है, किस तरीके से अगर एक मिडिल क्लास फैमिली का एक बच्चा अगर वो ये चाहता है कि वो रोजगार करे तो उसके पास पैसे कहाँ से आएंगे? उसके पास पैसे है ही नहीं। उसके पास काफ़ी अच्छा स्किल है बिजनेस का, लेकिन हर चीज़ के पीछे आपको पैसे चाहिए होते हैं। वो पैसे कहाँ से आएंगे? दूर से कोई आपको कह देगा, आपको बताएगा कि आप रोजगार कीजिए, लेकिन रोजगार के लिए पैसे कहाँ से आएंगे, कौन आपको फंड करेगा? उसके बाद 2012 से लेकर 2021 के बीच में भारत में जो 40% जो वेल्थ, जो पैसा जो जनरेट हुआ है, वो सिर्फ 1% इंडियन के पास गया है। मैं दोबारा रिपीट करता हूं, 2012 से लेकर 2021 के बीच में भारत में जो वेल्थ, जो पैसा जो जनरेट हुआ है, वो 40% पैसा सिर्फ 1% के पास गया है। और यहाँ पे भी जो 50% पॉपुलेशन है, यानी कि जो एक्चुअल लोग इस देश को रिप्रेजेंट करते हैं, उनके पास 2012 से लेकर 2021 के बीच में भारत का जो टोटल वेल्थ जनरेट हुआ वो सिर्फ 3% गया है। आधा भारत सिर्फ और सिर्फ 3% पैसे पे चल रहा है, बाकी लोगों का ऐश ही ऐश है। तो आप समझिए कि आपको अगर मेरा जात मालूम भी पड़ गया या आपको ये मालूम भी पड़ गया कि 500 साल पहले 10, 12, 20, 50, 100 मंदिर टूटे थे या आक्रमणकारी आए थे, आक्रमणकारी भारत क्यों आए थे? वो भारत को तोड़ने के लिए ही आए थे। ब्रिटिशर्स भारत में क्यों आए थे? वो ब्रिटिशर्स भारत में भारत को बर्बाद करने के लिए ही आए थे। तो उन्होंने वही किया जो उनसे एक्सपेक्टेड था। लेकिन आज क्या हो रहा है, जिसको कि हम इलेक्शन में वोट दे के जिनको हम ला रहे हैं, उस वक्त क्या हो रहा है और अभी क्या हो रहा है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एज़ कंपेयर टू हम बार बार 300 साल 400 साल पीछे जाएं। सोचिएगा इस पे। सो, जैसा कि हम सभी को पता है कि 15 फरवरी को Supreme Court of India ने इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम को कंप्लीट तरीके से उसको स्क्रैप कर दिया था, ये कहते हुए कि ये कंप्लीट तरीके से अनकॉन्स्टिट्यूशनल है।
लेकिन द इंडियन एक्सप्रेस के द्वारा एक आरटीआई के रिप्लाई में ये मालूम पड़ता है कि 12 फरवरी को ऑलरेडी हमारे जो Finance Ministry की तरफ से ये अप्रूवल दे दिया गया था State Bank of India को कि आप 10,000 bonds को और प्रिंट करें और हर एक बॉन्ड का जो कीमत होना चाहिए वो 1 करोड़ होना चाहिए। कहने का मतलब है कि अगर कोई भी आदमी अपने फेवरेट पॉलिटिकल पार्टी को अगर वो सपोर्ट करना चाहता है तो क्योंकि एक बॉन्ड का कीमत ही 1 करोड़ है, तो यहाँ से तो एक चीज़ बहुत ही स्पष्ट हो जाता है कि कोई भी आम जनता के बस के बात नहीं है कि वो एक बॉन्ड 1 करोड़ में खरीद के अपने किसी भी जो फेवरेट पॉलिटिशियन या पॉलिटिकल पार्टी है उनको जाके वो सपोर्ट करें। कुछ साल मैंने भी कॉर्पोरेट कंपनीज में मैंने काम किया, जो मैक्सिमम आपको इंक्रीमेंट मिलता है वो लमसम आपको मिलता है 3-4 से लेकर पाँच परसेंट, पाँच परसेंट आपको मैक्सिमम मिलते हैं। लेकिन यहाँ पे जितने भी जो bonds खरीदे गए थे वो सारे के सारे बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा ही खरीदे गए थे और तकरीबन हर ऑर्गेनाइजेशन जिसने पॉलिटिकल पार्टीज़ को फंड किया उनका कहीं ना कहीं उनका कोई, कोई ना कोई उनका जो प्रोजेक्ट था वो ऑलरेडी गवर्नमेंट के दफ्तर का वो चक्कर काट रहा था। इसके आगे का कहानी क्या है, I am sure कि आप सभी ने पढ़ा होगा इस स्कीम के बारे में, तो आपके पास मुझसे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन और मुझसे ज़्यादा क्लैरिटी I am sure कि आप लोगों के पास होगा, क्योंकि State Bank of India authorise bank था जो electoral bonds को वो देता। जो भी लोग इंटरेस्टेड होते वो उस बॉन्ड को, उस बॉन्ड के लिए वो अर्जी लगाते, फिर वो उनको बॉन्ड मिलता। लेकिन State Bank of India इस बॉन्ड को प्रिंट नहीं करते थे। ये बॉन्ड को प्रिंट किया जाता था Security Printing and Minting Corporation of India के द्वारा। जैसे ही मालूम पड़ता है कि Supreme Court of India ने इस बॉन्ड को स्क्रैप कर दिया, और क्योंकि ये जो स्क्रैप किया गया था वो 15 फरवरी को स्क्रैप किया गया था, लेकिन ऑलरेडी 12 फरवरी को Finance Ministry, Finance Ministry के द्वारा ऑलरेडी अप्रूवल दे दिया जाता है State Bank of India को कि आप और 10,000 bonds को आप प्रिंट करें। और State Bank of India फिर आगे इस रिक्वेस्ट को फॉरवर्ड करते हैं Security Printing and Minting Corporation of India को, क्योंकि State Bank of India खुद से बॉन्ड को प्रिंट नहीं करते हैं। इसी आरटीआई में एक चीज़ और मालूम पड़ता है कि फरवरी 28 को, कहने का मतलब है क्योंकि 15 फरवरी को तो ये डिसीजन आ गया था, लगभग 14 दिन के बाद Finance Ministry के द्वारा ईमेल किया जाता है State Bank of India को, जहां पे State Bank of India को ये कहा जाता है कि जो आपको रिक्वेस्ट दिया गया था 10,000 bonds को प्रिंट करने का, उस रिक्वेस्ट को आप अभी होल्ड पे डाल दें। जिसके जवाब में State Bank of India फिर वो मेल करते हैं Security Printing and Minting Corporation of India को, और उनको ये कहा जाता है कि जो बॉन्ड का प्रिंटिंग है उसको आप रोक दें। उसके रिप्लाई में क्या मालूम पड़ता है कि ऑलरेडी 8,350 bonds प्रिंट हो गए हैं और वो ऑलरेडी डिस्पैच कर दिए गए हैं State Bank of India को, यानी कि वो ऑन वे है। अब जब से इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम आया है, यानी कि लगभग लाइक पाँच सालों में 22,217 bonds को ऑलरेडी इशू कर दिए गए थे, जिसमें कि बीजेपी को मिलता है 8,451 crore, कांग्रेस को मिलता है 1,950 crore, तृणमूल कांग्रेस को मिलता है 1,707 crore. डेटा थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है, डिपेंड करता है कि कौन सा आर्टिकल कब अपडेट हुआ है। लेकिन जिस तरीके से गवर्नमेंट मशीनरी अपने आप को फेवर पहुंचाने के लिए पूरा सिस्टम को चेंज करने को तैयार है, लेकिन वहीं यूथ के लिए, वहीं यंगस्टर्स के लिए कोई रोजगार का कोई बंदोबस्त नहीं है। कभी भी ऐसा नहीं होता है, शायद ही कोई ऐसा एग्ज़ाम इंडिया में है जिसमें कि एक upsc आता है जो ऑलमोस्ट ऑन टाइम होता है, कुछ एक्सेप्शंस के साथ, इनके ही बस पेपर लीक नहीं होते हैं। और इसके अलावा जितने भी जो और एग्जाम्स होते हैं खास करके स्टेट वाले, उन सभी में आपके क्वेश्चन पेपर लीक हो जाते हैं। अगली बार जब कोई कहे कि हाँ कोई मोहम्मद बिन तुगलक भारत आया था और उसने इतने मंदिर को तोड़ा था, तो उससे कहीं ज़्यादा इफेक्टिव कॉन्वर्सेशन ये है कि आखिर में ऑक्सफेम का रिपोर्ट ये क्यों कहता है कि भारत का ऑलमोस्ट जो आधा जो पैसा है वो एक या दो परसेंट लोगों के पास में है। मैं इस ऑक्सफेम का मैं जो रिपोर्ट है इसका इसको मैं कोशिश करूंगा डिस्क्रिप्शन में ऐड करने का। अगर ऐड नहीं हो पाता है इन एनी केस तो फिर भी आप जाके सिंपली अगर आप गूगल में सर्च करेंगे ऑक्सफेम रिपोर्ट 2023 तो पूरा डिटेल्स आपको मालूम पड़ जाएगा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, goodbye.